दोस्तों, हमने देशबंधु chittaranjandas पर बनाई गई हमारी वीडियो में अलीपुर बम कांड का जिक्र किया था, जिसने उनकी वकालत को ऊंचाई पर पहुंचा दिया था। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उस बम कांड की पूरी कहानी, वह कहाँ से शुरू हुआ था और कहाँ पे खत्म। तो चलिए शुरू करते हैं। अलीपुर बम कांड को maniktalla बम कांड और muraripukur बम कांड से भी जानते हैं। अलीपुर बम कांड का केंद्र उत्तर कोलकाता के muraripukur का गार्डन हाउस था। ये घर सिविल सर्जन krishnadhanghosh का था। krishnadhanghosh के दो बेटे थे, बड़े बेटे baringhosh और छोटे बेटे aurobindoghosh. krishnadhanghosh ने सन अठारह सौ उन्यासी में baringhosh और aurobindoghosh का दाखिला इंग्लैंड के सेंट पॉल स्कूल में करवा दिया। दोनों ने वहां पढ़ाई की। फिर aurobindoghosh ने चौदह साल बड़ौदा राज में नौकरी की। सन अठारह सौ तिरानवे में बारिन और अरविंदो भारत वापस आ गए। वापस आने के बाद aurobindoghosh संस्कृत भाषा का अध्ययन करने लगे। उन्नीस सौ पाँच के bengal विभाजन के दरमियान aurobindoghosh राजनीति में शामिल हो गए। bengal में कई गुप्त संगठन बन गए थे जो हिंसा के जरिए अंग्रेजों का राज खत्म करना चाहते थे। ऐसा ही एक संगठन था कोलकाता का anusheelansamiti, जिसके अरबिंदो और उनके भाई baringhosh सदस्य थे। धीरे धीरे muraripukurgardenhouse एक ऐसा जगह बन गया जहां अरबिंदो और समान विचारधारा के लोग बैठकें कर सशस्त्र क्रांति की योजना बनाने लगे। उनकी योजना बम बनाने की थी और उनका घर गार्डन हाउस बम बनाने की कार्यशाला बन गया। घर के पीछे जहां बम बनाए जा रहे थे, वहीं सामने के कमरों में भजन कीर्तन हुआ करते थे ताकि वहां से गुजरने वालों को कोई शक न हो। बम बनाने के अलावा हथियार, खासकर रिवाल्वर भी जमा करने लगे थे जो वे चोरी, लूट या फिर तस्करी करके लाते थे। बम की पहली खेप जब तैयार हो गई, तब उनके परीक्षण की ज़रूरत महसूस हुई। परीक्षण के लिए उल्लासकर दत्ता, baringhosh, विभूति भूषण सरकार, नलिनीकांतो गुप्ता और प्रफुल्लचंद्र चक्रवर्ती का एक ग्रुप देवगढ़ रवाना हुआ। बम ने बढ़िया काम किया, लेकिन प्रफुल्ल चक्रवर्ती जिसने बम फेंका था, समय रहते खुद को बचा नहीं पाए और धमाके में उनकी मौत हो गई। वहीं उल्लासकर दत्ता गंभीर रूप से घायल हो गए। इस बीच एक अन्य बंगाली युवा hemchandrakanungodas बम बनाने की विधा सीखने के लिए सन उन्नीस सौ छह में कोलकाता में अपना घर बेचकर फ्रांस चले गए। वहां उनकी मुलाकात प्रसिद्ध मराठी क्रांतिकारी पांडुरंग बापट से हुई। दोनों ने वहां पीएचडी नाम के रूसी क्रांतिकारी संगठन से बम बनाने की विधा सीखी।
hemchandrakanungodas बम बनाने के तरीकों के सत्तर पन्नों के कागजात के साथ भारत लौटे और muraripukur गैंग में शामिल हो गए। अब तो aurobindoghosh के घर गार्डन हाउस में धड़ल्ले से उच्च कोटि के बम बनने लगे। इस ग्रुप का पहला निशाना bengal का गवर्नर सर एंड्रू फ्रेजर था। उस पर हमले की कमान baringhosh, उल्लासकर दत्ता और नरेंद्र गोस्वामी ने संभाली। अक्टूबर 1907 में ये ग्रुप गिरिडीह के पास चंद्रनगर पहुंचा। एक दिन गवर्नर एंड्रू एक विशेष रेलगाड़ी से रांची जा रहा था, तब तय किया गया कि पटरी पर बम रखकर ट्रेन को उड़ा दिया जाएगा। हालांकि वे अपने मौके से चूक गई और ट्रेन गुजर गई। कुछ दिनों के बाद दूसरी बार कोशिश की गई और इस बार रेल लाइन के नीचे बम रख दिया गया, लेकिन गवर्नर ने अपना कार्यक्रम रद्द कर दिया। 6 दिसंबर 1907 को तीसरी बार गवर्नर की हत्या की कोशिश की गई। जब गवर्नर ट्रेन से खड़गपुर जा रहा था तब रेल पटरी के नीचे बारूदी सुरंग लगा दी गई। इस बार धमाका तो हुआ, लेकिन गवर्नर बच गया। नवंबर 1908 में गवर्नर पर एक आमसभा में रिवाल्वर से गोली चलाने की योजना बनाई गई, लेकिन बदकिस्मती से रिवाल्वर इन वक्त पर जाम हो गई। गोली चलाने की कोशिश करने वाला जितेंद्रनाथ राय गिरफ्तार कर लिया गया और उसे जेल हो गई। ग्रुप का दूसरा निशाना था मुजफ्फरपुर का जिला मजिस्ट्रेट किंग्सफोर्ड, जो सख्त सजा देने के लिए बदनाम था। bengal में उसने बहुत से क्रांतिकारियों को सजा दी थी और इस बात से खुश होकर ब्रिटिश सरकार ने उसे प्रमोशन देकर मुजफ्फरपुर भेज दिया था। उसकी हत्या करने के लिए प्रफुल्ल चाकी और khudirambose को मुजफ्फरपुर भेजा गया। 30 अप्रैल 1908 की रात दोनों यूरोपियन क्लब के गेट पर किंग्सफोर्ड की बग्घी का इंतजार करने लगे। बग्घी जब आई तो दोनों ने बम फेंका। निशाना सही लगा, लेकिन बग्घी में किंग्सफोर्ड की जगह बैरिस्टर प्रिंगल कैनेडी की पत्नी और बेटी थी। बात दो महिलाओं के मृत्यु की थी, तो इस घटना की आवाज़ भारत के साथ साथ पूरे यूरोप में गूंजी। किंग्सफोर्ड ने बहुत से क्रांतिकारियों को क्रूर सजा सुनाई थी। क्रांतिकारियों के भय से वह इतना ज्यादा बीमार हो गया कि उसकी मृत्यु तो वैसे ही हो गई। अगली सुबह वैनी स्टेशन, जो अब खुदीराम बोस पूसा स्टेशन के नाम से जाना जाता है, पर खुदीराम बोस को गिरफ्तार कर लिया गया और जब प्रफुल्ल चाकी को पुलिस ने गिरफ्तार करने की कोशिश की तब मोकामाघाट पर उन्होंने खुद को गोली मार ली। खुदीराम बोस पर मुकदमा चला और 11 अगस्त 1908 को उन्हें फांसी दे दी गई। इस घटना के बाद अंग्रेजों ने क्रांतिकारियों की धरपकड़ के लिए अपने मुखबिर लगा दिए।
मुखबिरों की सूचना के आधार पर aurobindoghosh के ग्रे स्ट्रीट निवास और सात अन्य ठिकानों सहित muraripukurgardenhouse पर दबिश दी गई और उनतालीस लोगों को पकड़ लिया गया। इसमें 206 गवाह, करीब 400 दस्तावेज और 5000 से ज्यादा सबूत अदालत में पेश किए गए। 6 मई 1909 को ये ऐतिहासिक मुकदमा पूरा हुआ। baringhosh, उल्लासकर दत्ता और कुछ अन्य क्रांतिकारियों को जेल हुई। hemchandrakanungodas और कई अभियुक्तों को उम्र भर के लिए देश निकाला दिया गया और उनकी संपत्ति जब्त कर ली गई। मुकदमे में aurobindoghosh और 16 अन्य अभियुक्तों को निर्दोष साबित करने वाले रक्षा पक्ष के वकील देशबंधु chitranjandas की ख्याति पूरे देश में फैल गई और उन्हें राष्ट्रीय वकील की उपाधि से सम्मानित किया गया। इसी बम कांड में kanailaldutt, satendranathbose तथा नरेंद्र गोस्वामी भी गिरफ्तार हुए थे। पुलिस ने नरेंद्र गोस्वामी को मुखबिर बना लिया। उसने कई साथियों के पते ठिकाने बता दिए। इससे बहुत से क्रांतिकारी तो पकड़े ही गए, साथ में कई निर्दोष भी पकड़े गए। स्वाधीनता प्राप्ति के प्रयत्न में लगे क्रांतिकारियों को जहां एक ओर अंग्रेजों से लड़ना पड़ता था, वहीं कभी-कभी उन्हें देशद्रोही भारतीय, यहां तक कि अपने गद्दार साथियों को भी दंड देना पड़ता था। अपने ही साथी की गद्दारी से क्रांतिकारी समूह को बड़ा धक्का लगा और एक गद्दार को उसकी गद्दारी की सजा देना उन्होंने जरूरी समझा। अतः kanailaldutt और satendranathbose ने नरेंद्र गोस्वामी को सजा देने का निश्चय किया और जेल में एक पिस्तौल मंगवा ली। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस ने नरेंद्र गोस्वामी को जेल में सामान्य वार्ड की बजाय एक सुविधाजनक यूरोपियन वार्ड में रखा था। एक दिन kanailaldutt बीमारी का बहाना बनाकर अस्पताल पहुंच गए। कुछ दिन बाद satendranathbose भी पेट दर्द के नाम पर वहां आ गए। अस्पताल उस यूरोपियन वार्ड के पास था जहां नरेंद्र गोस्वामी रह रहा था। एक दो दिन बाद satendranathbose ने ऐसा प्रदर्शित किया मानो वह इस जीवन से तंग आकर मुखबिर बनना चाहते हैं। उन्होंने नरेंद्र गोस्वामी से मिलने की इच्छा भी व्यक्त की। यह जानकर नरेंद्र गोस्वामी को भी बहुत प्रसन्नता हुई। 31 अगस्त 1908 को नरेंद्र गोस्वामी satendranathbose से मिलने जेल के एक अधिकारी हिंगिस के साथ अस्पताल चला गया। satendranathbose अस्पताल की पहली मंजिल पर उसकी प्रतीक्षा कर रहे थे। वहां kanailaldutt को देखकर एक बार तो नरेंद्र को शक हुआ, पर फिर वह satendranathbose के संकेत पर उनसे एकांत में वार्ता करने के लिए कमरे से बाहर आ गया। kanailaldutt और satendranathbose तो इसी अवसर की प्रतीक्षा में थे। मौका देखकर kanailaldutt ने नरेंद्र गोस्वामी पर गोली दाग दी, पर निशाना चूक गए और नरेंद्र गोस्वामी चिल्लाते हुए नीचे की ओर भागा।
गोली की आवाज़ सुनकर हिंगिस और एक अन्य जेल अधिकारी लिंटन आ गए। लिंटन ने kanailaldutt को जकड़ लिया। इस पर kanailaldutt ने पिस्तौल की नाल उसके सिर में दे मारी। इस हाथापाई में कई गोलियां व्यर्थ हो गईं और अब बंदूक में केवल एक ही गोली शेष बची थी। kanailaldutt ने झटके से स्वयं को छुड़ाकर बची हुई वह आखिरी गोली भी दाग दी। इस बार निशाना ठीक लगा और गद्दार नरेंद्र गोस्वामी धरती पर लुढ़क गया। satendranathbose और kanailaldutt ने अपना उद्देश्य पूरा होने पर समर्पण कर दिया। मुकदमे में kanailaldutt ने अपना अपराध स्वीकार कर किसी वकील की सहायता लेने से मना कर दिया, अतः उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई। satendranathbose ने गोली नहीं चलाई थी, इसलिए न्यायालय ने उन्हें फांसी योग्य अपराधी नहीं माना। ब्रिटिश शासन ने इसकी अपील ऊपर के न्यायालय में की और satendranathbose को भी फांसी की सजा सुना दी गई। 10 नवंबर 1908 को kanailaldutt को फांसी दे दी गई। वह इतने मस्त थे कि फांसी वाले दिन तक उनका भार 8 किलो बढ़ गया था। उनके शव की विशाल शोभायात्रा निकालकर चंदन की लकड़ी से उनका दाह संस्कार किया गया। 21 नवंबर 1908 को satendranathbose को भी फांसी दे दी गई। kanailaldutt की शवयात्रा से घबराए अंग्रेजों ने satendranathbose का दाह संस्कार जेल में ही कर दिया। इस बम कांड की वजह से anusheelansamiti सुर्खियों में आ गई थी। सन 1902 में इसकी स्थापना से लेकर सन 1930 में इसके भंग होने तक bengal में क्रांतिकारी आतंकवाद की हर गतिविधियों का इससे संबंध रहा था। अलीपुर बम कांड bengal के क्रांतिकारी संघर्ष में एक मील का पत्थर रहा है। अगर आपको हमारा काम पसंद आया और आप चाहते हैं कि आगे भी हम ऐसी ही ढेर सारी वीडियोस लेकर आएं, तो हमें प्रोत्साहित करने के लिए लाइक, शेयर, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। धन्यवाद।